महिंद्रा की थार नए अपडेट्स के लिए तैयार की जा रही है यहाँ अपडेट BS6-2 अनुपालित डीजल और पेट्रोल इंजन तक सीमित होगा वहीं इसके फीचर्स में बदलाफ होने की उमीद बहुत कम है लीख हुए कागजात के अनुसार थार जल्द ही RDE Nium और E-20 इंधन पेट्रोल वर डीजल इंजन के अनुकूल होगा इस समय इस गाड़ी के 4X4 वर्जन में 2.2 लीटर डीजल और 2.0 लीटर पेट्रोल इंजन है दोनों इंजन्स में मैनूल और आटोमेटिक ट्रैंस्मिशन को जोड़ा गया है इसमें XUV 300 Source का RDE इंजन होगा जो 117 BHP का पावर और 300 NM का टॉप जनेरेट करता है थार के अलावा महिंद्रा अपनी दूसरी SUVs जैसे XUV 300, XUV 700, Scorpio, Bolero, Bolero Neo और Marazo MPV को नए इमिशन नियम BS 6-2 के अनुरूप तैयार कर रही है बता दें कि महिंद्रा ने इस महीने की शुरुआत में RUDD वर्जन के LX Diesel Manual की कीमत में 50,000 रुपे तक की बढ़ोतरी की है इस नए अपडेट के चलते दूसरे वेरियंस 10,000 से 30,000 रुपे तक महेंगे हो सकते है